नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्राचीन और मध्यकालीन जापान के इतिहास के बारे में। इसमें हम जानेंगे कि एंशिएंट एंड medieval period में जापान में किस तरीके का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था, यहाँ की सोसाइटी कैसी थी, किस तरीके का रिलीजन यहाँ पे फॉलो किया जाता था, यहाँ के लोग किस तरीके के व्यवसाय के ऊपर डिपेंडेंट हुआ करते थे। सभी पहलुओं के ऊपर हम बात करेंगे। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप जापान के इतिहास के बारे में और भी वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो मैंने कुछ वीडियोज़ ऑलरेडी बनाए हैं, जैसे कि जो हिरोशिमा और नागासाकी पे जो परमाणु हमले किए गए थे इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है। उसके बाद दूसरे विश्व युद्ध में जापान पूरी तरह से बर्बाद हो गया था और उसके बाद वो इतनी फास्ट पेस से कैसे रिकवर किया और आज के समय दुनिया के सबसे डेवलप्ड कंट्रीज में वो कैसे आ गया, इसके ऊपर मैंने एक स्टडी की थी और इसके ऊपर वीडियो बनाया था। उसके अलावा जापान के एंशिएंट रिलीजन शिंटोइज्म पे एक वीडियो बनाया था और आने वाले समय में ये वीडियो भी मैं जल्दी ही लेके आऊंगा कि जो जो मॉडर्न जापान रहा है 1868 के बाद, उसमें जो मेजर रिस्टोरेशन हुआ उसके बाद जापान एक इंपीरियल पावर कैसे बना, इंपीरियल पावर बना कैसे, साम्राज्यवादी देश कैसे बना, पूरे ईस्टर्न जो एशिया का सबसे बड़ा साम्राज्यवादी देश बन गया था दूसरे विश्व युद्ध से पहले। उसके बाद ही तो दूसरा विश्व युद्ध हुआ और दूसरे विश्व युद्ध में हिरोशिमा और नागासाकी शहरों पे जब तक परमाणु बम नहीं गिरा दिए गए तब तक जापान ने हार नहीं मानी थी। तो ये जो वीडियो है ये इसी वीडियो की कंटिन्यूटी सीरीज में रहेगा, क्योंकि हम अभी इतिहास पढ़ेंगे इस मेजर रिस्टोरेशन के तब 1868 तक का इतिहास पढ़ेंगे, जापान के बनने से लेके 1868 तक का। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ज्योग्राफी। आज का जापान पैसिफिक ओशन में इस तरीके का देश है, आयरलैंड से बना हुआ ये देश है। लगभग यहाँ पे साढ़ा साढ़े बारह करोड़ की आबादी है, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी ये इकोनॉमी है, राजधानी इसकी टोक्यो है और ये देश जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम इंटरनेशनल रिलेशंस के तौर पे देखें तो हम जापान को बहुत अच्छा हमारा मित्र मानते हैं। उनके प्रधानमंत्री अभी भारत विजिट करा था, उन्होंने कहा था कि वो आने वाले समय में, आने वाले पाँच साल में 42 बिलियन डॉलर का भारत में इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट देश है, हम जापान को जानना भी चाहते हैं। अपनी यूनिक कल्चर और ट्रेडिशनल वैल्यूज़ की वजह से भी जापान खूब जाना जाता है। जापानीज आपने काफ़ी सारी मूवीज़ भी देखी होंगी तो उनको देख के आपको थोड़ा सा उसके बारे में जानने का मन करता होगा। तो आज हम इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो इनका यूनिक जो कल्चर है, इनका यूनिक एक तरीके से इमेज है इनकी, वो एक तो इनके रिलीजन और इनके कल्चर की वजह से है। जैसे शिंटो रिलीजन की मैं बात कर रहा हूँ, शिंटो रिलीजन फॉलो किया जाता है वहाँ पे। उसके अलावा चाइनीज़ रिलीजन टाओइज्म है और कन्फ्यूशियनिज्म है, वो भी फॉलो किया जाता है। उसके अलावा इंडियन रिलीजन, इंडिया और नेपाल से जो ओरिजिनेट हुआ हमारा बुद्धिज्म, ये भी जापान में फॉलो किया जाता है। तो ये थोड़े अलग कल्चर के रिलीजन हैं और ये यहाँ पे फॉलो किए जाते हैं। इन सभी धर्मों के बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, किस तरीके के धर्म हैं और किस तरीके से इनको फॉलो किया जाता है, कौन कौन से इनके अंदर मान्यताएं हैं। यहाँ पे इसका यूनिक कल्चर तो है ही, यूनिक आर्किटेक्चर भी है और यूनिक जो लिटरेरी क्लासिकल वर्क है वो भी है। दुनिया का सबसे पहला नोवेल जो है वो भी यहाँ पे लिखा गया, इसका नाम है टेल ऑफ गेंजी। ये लगभग 1100 के आसपास लिखा गया था। तो जापान में लिखा गया है दुनिया का पहला नोवेल, ये भी ध्यान रखिएगा। उसके अलावा जापान जो है वो दुनिया भर के देशों से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं हुआ, ज़्यादातर जो इसका इन्फ्लुएंस आता है वो चाइना से आता है और कोरिया से आता है। इसके साथ ये आप जानते हैं कि बहुत सारे इंटरनेशनल रिलेशंस शेयर करता था। एंशिएंट टाइम में तो जापान अपने आप को काफ़ी आइसोलेट रखता था, सिर्फ इसको मतलब होता था कोरिया और चाइना से, इनके साथ इनके रिलेशंस होते थे, कल्चरल वैल्यूज़ शेयर करता था। यही रीजन है कि इनके कल्चर सेम थे, इनके रिलीजन काफ़ी हद तक सेम थे, इसी वजह से ये जो लोग हैं ये एक दूसरे को आइडियाज़ इनको अपील करते थे। इसकी वजह से जापान जो है वो भी काफ़ी फ्री था अपने, अपनी आइडियोलॉजी को सेलेक्ट करने में और अपने आप को, अपने इंडिजीनियस कल्चर को प्रैक्टिस में लाने के लिए। तो ये ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ, वेस्टर्न कल्चर से बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ। वेस्टर्न कल्चर से तो ये जाके नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट पीरियड में जाके मीट किया है उसने, उससे पहले तो इनको कोई मतलब नहीं था वेस्ट से, न किसी तरीके के इंटरनेशनल रिलेशंस रखते थे, ना कोई ये ट्रेड करते थे उनके साथ। उसके बाद ये इन्होंने धीरे धीरे उनके साथ ट्रेड करना शुरू किया है, और वो भी मजबूरी में। वो मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा जब मेजी रिस्टोरेशन की बात करेंगे, जब हम ये बात करेंगे कि जापान इतनी साम्राज्यवादी ताकत कैसे बना, उसके कारण क्या थे, तब आपको समझ में आएगा। japanese religion जो शिंटोइज्म है, इसके बारे में डिटेल में जानना चाहेंगे तो ये वीडियो आप जरूर देखिएगा, लेकिन आपको मैं शॉर्ट में बता देता हूं। ये एक शमन रिलीजन है, एक तरीके का एंशिएंट रिलीजन है ये। यहाँ पे कुछ मान्यताएं हैं इनकी, माइथोलॉजी में कहा जाता है कि ईजानामी और ईजानांगी नाम के दो देवता हुए हैं, उन्होंने इन आयरलैंड्स को बनाया है, जापानीज आयरलैंड्स को बनाया है। उसके अलावा 800 से ज़्यादा यहाँ पे कामी और स्पिरिट्स हैं, जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट गॉड हैं वो हैं सन गॉड अमस्ते अमातेरासु। अमातेरासु जो गॉड हैं उनको सबसे ऊपर माना जाता है, गॉडेस हैं ये, एक्चुअल में देवी हैं, ये सुप्रीम डाइटी हैं शिंटो रिलीजन की। उसके अलावा इसमें बहुत सारे ट्रेडिशन और कल्चर और बहुत सारी माइथोलॉजिकल स्टोरीज हैं, उसको मैं उस वीडियो में कवर करा चुका हूं, उनको आप देखिएगा। अब बात करते हैं इनके पीरियड वाइज पीरियड इतिहास की। सबसे पहला पीरियड जो है वो जापानीज इतिहास का, उसको माना जाता है जैमोन पीरियड। जैमोन पीरियड शुरू होता है लगभग 14,500 साल पहले से, बीसी से, और 300 बीसी तक चलता है। तो एक काफ़ी लंबा पीरियड है। और इस जैमन पीरियड से पहले का जो पीरियड है उसको माना जाता है पैलियोलिथिक एज, यानी स्टोन एज, पत्थर युग, पाषाण काल। ये तो 30,000 सालों से यहाँ पे चल रहा है, जब आदि मानव का यहाँ पे फुटप्रिंट पड़ा था, फुटपाथ पड़ा था। आप जानते हैं कि आदि मानव जो है यहाँ से निकल के आया था। ये एक सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट थ्योरी है, इसको सबसे ज़्यादा स्वीकार किया जाता है। जो आपका आज का होमोसेपियन है वो लगभग 2 लाख सालों पहले से यहाँ से माइग्रेट करना शुरू हुआ, वो भारत आया 70,000 सालों पहले। उसके बाद ये अलग अलग एशिया के क्षेत्रों में गया और लगभग 35 से 30,000 साल पहले ये जापान में पहुँचा है, कोरियन पेनिनसुला और यहाँ पे होते हुए जापान पहुंचा है। तो इनका आप एक चीज़ देखेंगे कि जापान में जो भी कल्चर गया है, चाहे ह्यूमन बीइंग्स गए हैं, जो भी रिलीजियस और कल्चरल वैल्यू, चाहे ट्रेड की चीज़ें हों, वो ज़्यादातर आपको कोरिया के रास्ते होंगे मिलेंगी या चाइना के रास्ते होते हुए जाएंगी। इनके लिए यही सबसे इंपॉर्टेंट रास्ता है। वैसे पैसिफिक ओशन के और बाकी क्षेत्रों से तो इतना आ नहीं सकता था, तो यहीं से इनके पास ज़्यादातर चीज़ें आई हैं, जो भी वैल्यूज़ उसके अलावा इन्होंने खुद डेवलप करी हैं। तो ये चीज़ें रही हैं। तो फुटप्रिंट जो होमोसेपियन के पड़े हैं वो पैंतीस हज़ार साल के आसपास पड़े हैं। तीस हज़ार साल पहले से ये माना जाता है कि यहाँ पे पैलियोलिथिक एज थी, जब लोग जो हैं यहाँ पे लैंड ब्रिजेस को क्रॉस करते हुए एशिया से यहाँ पे पहुँच गए थे। ये चीज़ें इनके साथ रही हैं। उसके बाद ये जो जर्मन पीरियड है, ये जर्मन पीरियड भी इस दौरान जो है चार मेन आइलैंड्स हैं वो शुरू हो गए थे। यहाँ पे आबादियाँ रहने शुरू हो गई थी और ये चार आइलैंड आज भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये हैं होकिडो, होन्सू, शिकोकू और क्यूशू। ये आइलैंड्स हैं, ये आज के समय भी जापान के मेन आइलैंड हैं। ज़्यादातर आबादी इन क्षेत्रों में रहती है। उसके अलावा और भी सैकड़ों की संख्या में आबाद आइलैंड्स यहाँ पे हैं। एक्चुअल में आज के समय जापान में लगभग छः हज़ार आठ सौ बावन आइलैंड्स हैं, ठीक है। तो काफ़ी आइलैंड्स का ये बहुत बड़ा कंट्री है। और अगर बात करें दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड वाला कंट्री कौन सा है, तो वो तो है आपका ये, सॉरी मैं याद नहीं आ रहा, जो सबसे ज़्यादा जहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन है, इंडोनेशिया। हाँ, इंडोनेशिया है वो। तो जापान भी एक आइलैंड वाला ही कंट्री है, काफ़ी बहुत सारे आइलैंड्स इनके यहाँ पे हैं। और एग्रीकल्चर का जो साइन है यहाँ पे पहली बार दिखता है आपको पाँच हज़ार बीसी पहले यहाँ पे एग्रीकल्चर आपको देखने को मिलता है। उस समय यहाँ की पॉपुलेशन मानी जाती है तकरीबन एक लाख से डेढ़ लाख के अराउंड यहाँ पे इनकी पॉपुलेशन रही होगी उस ज़माने में, जब हम बात कर रहे हैं ये जर्मन पीरियड की। जर्मन पीरियड में आगे चल के आपको चीज़ें दिखती हैं कि लोगों को यहाँ पे दफनाया कैसे जाता था। बुरी बेरियल साइट्स देखने को मिलती हैं, तो गड्ढे मिलते हैं बेरियल्स को, मतलब पिट्स मिलते हैं, उसमें देखता है कि कहीं एक जने को दफना रखा है, कहीं दो दो जनों को दफना रखा है, और कोई बड़े बड़े पिट्स में मिलते हैं जहाँ पे सैकड़ों की संख्या में स्केल्टन मिले हैं, मतलब उनको एक साथ दफनाया गया होगा, जैसे कोई वॉर जैसी सिचुएशन रही होगी तो, तो सैकड़ों की संख्या में स्केल्टन भी एक एक पिट्स में मिले हैं, बड़े बड़े पिट्स में मिले हैं। कुछ सिंगल और इंडिविजुअल्स जार्स भी मिले हैं, और इन जार्स के साथ साथ जहां पे दफनाया गया था वहां पे ह्यूमन शेप फिगरीन भी मिले, फिगर्स भी मिले हैं। जैसे कि भारत की जो कुछ पुरानी साइट्स देखी हैं आपको, सिनौली की जैसे साइट मिली थी, सिनौली की साइट में आपको क्या मिला था कि वो एक वॉरियर क्लैन जैसे उनको दिखाया गया था, और उनके साथ कुछ ऐसी मूर्तियां, टेराकोटा की कुछ ऐसी मूर्तियां दिखी हैं, कुछ ऐसे उनके साथ दिखे हैं क्लैंस, उनके साथ कुछ हथियार भी मिले थे। यहाँ पे हथियार तो नहीं देखने को मिलते, लेकिन कुछ ऐसी फिगर्स आपको मिलते हैं, ह्यूमन फिगर मिलते हैं, कुछ एनिमल्स के फिगर मिलते हैं, उनके साथ उनको दफनाया गया है, उनको उस तरीके से रखा गया है। इनको बोलते हैं हानिवा फिगरीन्स। हानिवा फिगरीन्स जो हैं ये इन जर्मन पीरियड के टाइम के स्केल्टन्स के साथ यहाँ पे इनको, इन क्लेज को दफनाया गया है। उसके अलावा कुछ जेड ज्वेलरी भी इनके साथ मिली है। तो एंशिएंट पीरियड में जिस तरीके का इतिहास दुनिया भर के देशों में मिलता है, कुछ वैसा इतिहास इस पीरियड में जापान में भी आपको मिलता है। उसके बाद दूसरा जो पीरियड आपको शुरू होता हुआ दिखेगा वो है ययोई पीरियड। यायोई पीरियड जो है ये इसका टाइमलाइन मानी जाती है कि 300 बीसी से रफली तीन सौ, दो सौ पचास सीई के बीच का टाइम है, मतलब सीई बिफोर क्राइस्ट में 300 साल और 250 साल आगे जो कॉमन एरा है इसमें, तो ये लगभग 550 साल का ये समय है। और माना जाता है कि लगभग 400 बीसी के अराउंड जो कोरिया के ऊपर चाइना ने कुछ इन्वेजन किए थे, उसकी वजह से कुछ कोरियन पेनिनसुला के लोग जो हैं वो जापान की तरफ माइग्रेट कर गए। जापान की तरफ ये लोग माइग्रेट करके तो उसके बाद क्या होता है, माइग्रेशन के साथ साथ ये लोग, कुछ लोगों ने तो क्या है जापान के जो नेटिव लोग थे उनको कॉन्कर्ड कर लिया, उनकी ज़मीनें और उनकी घर उनसे छीन लिए, उनको मार दिया। उसके अलावा कुछ को माना जाता है कि वो शांतिपूर्ण तरीके से इनके इंडिजीनियस लोगों के साथ इंटीग्रेट हो गए, उनके साथ मिल गए, घुल मिल गए बेसिकली। तो ये चीज़ें तो होती है, जब कोई एक मास माइग्रेशन होता है तो वहाँ के लोगों को किस तरह से मिसप्लेस किया जाता है, डिस्प्लेस करके खुद वहाँ पर लोग रिप्लेस कर देते हैं उनको, या फिर उनके साथ इंटीग्रेटेड हो जाते हैं, ये चीज़ होती है। उसके साथ ये जब लोग आए, कोरिया के लोग यहाँ पे आए, तो वो अपनी पोट्री लेके आए, उसके अलावा अपने इंस्ट्रूमेंट लेके आए, उनके पास जो उस समय के मेटल्स थे उनको वो बेहतर तरीके से करके लाए। आयरन एज एक तरह से यहाँ पे आ चुकी थी, तो आयरन अपने साथ लेके आए, अपने साथ वो ब्रॉन्ज लेके आए, और उनके पास जो मेटल मेटल वर्किंग टेक्निक्स थी वो बेहतर थी जापान के लोगों से, तो वो मेटल वर्किंग टेक्निक्स अपने साथ लेके आए, तो उनकी वजह से फार्मिंग टूल्स, जो खेतीबाड़ी के जो टूल्स हैं वो बेहतर तरीके से वो बना पाए और वेपन्स अच्छे से बना पाए। तो इससे क्या होगा कि ग्रोथ होगी, वेपन्स अच्छे बनेंगे, फार्म अच्छे बनेंगे, तो अपना प्रोटेक्शन अच्छा कर पाएंगे और अपना प्रोडक्शन बढ़ा सकेंगे। तो ये चीज़ें हुई। और यहाँ पे यही पीरियड्स में यहाँ पे आपको कुछ ऐसे ब्रेसलेट्स और ऐसी चीज़ें भी मिली हैं इस दौर की, वो चीज़ें भी आपको देखने को मिलती हैं। ययोई पीरियड के दौरान पॉपुलेशन मानी जाती है लगभग 4.5 मिलियन, यानी कि लगभग 45 लाख के आसपास पॉपुलेशन उस जमाने में रही होगी। और इस दौरान जापान ने अपने इंटरनेशनल रिलेशंस भी स्टैब्लिश करना शुरू कर दिया था जापान के साथ और चाइना के साथ। धीरे धीरे इन्होंने चाइना में अपने इनवॉइस भेजना शुरू कर दिया था और कोरिया में भी, ताकि उनके साथ इनके रिलेशंस स्टैब्लिश हो जाएं। अब बात करते हैं क्वीन हिमिकी की, हिमिको की। हिमिको भी जो हैं वो इसी ययोई पीरियड की क्वीन मानी जाती हैं और ये मानी जाती हैं, इनके अंडर सौ किंगडम आया करते थे, छोटे छोटे सौ किंगडम आया करते थे और उनमें सौ एक हजार विमेन जो हैं इनको रूल करती थी और इन रानी ने कभी शादी नहीं करी, ये मानी जाती है। काफ़ी हिस्टोरिकल फिगर हैं जापान के इतिहास की। ये ड्यूल रोल में थी, ये रूलर भी थी और एक हाई प्रीस्ट भी थी, शमननेस थी ये। शमन मतलब एक तरीके के जादूगर होते हैं, डिवाइन जादूगर होते हैं, जो कि एक तरीके से संत महात्मा टाइप होते हैं शिंटोइज्म रिलीजन में ही। तो ये शमन गॉडेस थी, एक तरीके से शमन थी और साथ ही साथ ये रूलर भी थी और प्रीस्ट का रोल भी था। तो इनकी काफ़ी ये एक इंपॉर्टेंट फिगर है और इनके दौरान इन्होंने काफ़ी बड़े किंगडम का इनको ऊपर इन्होंने रूल किया है।
अगला जो पीरियड आता है वो कोफून पीरियड। कोफून पीरियड है, इसका समय माना जाता है 250 बीसी से, सीई से, क्योंकि इससे पहले का पीरियड जो है वो तो आपको मैं अभी बताया ही है कि ये ययोई पीरियड था। तो 250 के बाद से 538 सीई के बीच का जो टाइम है, रफली टाइम है, ये एग्जैक्ट डेट नहीं है कि 538 सी, कई कई जगह इसमें 700 सीई वाला टाइम भी दे रखा है। इसको यामातो पीरियड भी कहा जाता है क्योंकि उस जमाने में यामातो नाम का एक जो स्टेट है वो बहुत पावरफुल था। जैसे कि हमारे यहाँ पे इंडियन जब इतिहास आप पढ़ते हो तो उसमें आपको क्या दिखता है कि जो महाजनपद पीरियड है, महाजनपद पीरियड के आ-, आगे का टाइम जो है उसको क्या कहा जाता है, मगध का पीरियड माना जाता है, क्योंकि मगध एक पावरफुल, अ, महाजनपद निकल के आया था, उसने सभी किंगडम्स को जीत लिया था। वैसे ही यामातो पीरियड जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इसीलिए इसको यामातो पीरियड कहा जाता है। फोर्थ सेंचुरी सीई के आसपास का जो टाइम है उस वो एक काफ़ी सिग्निफिकेंट टाइम है जापान के इतिहास का। और उस समय माना जाता है कि कोरियन पेनिनसुला के जो लोग हैं, काफ़ी लोग जो हैं वो जापान में आए और उन्होंने जापान के साथ ट्रेड रिलेशंस और इनके यहाँ पे कुछ लोग यहाँ पे आके बस गए। ये थे बकेजे किंगडम और गया कॉन्फ्रेंडेशन के लोग। अब ये देखिए कहाँ पे है, ये है आपको, ए, कोरियन पेनिनसुला दिखेगा, जिसमें नॉर्थ कोरिया ऊपर वाला हिस्सा, यहाँ वाला, और यहाँ नीचे वाला हिस्सा, सॉरी इतना ही है कोरियन पेनिनसुला, यहाँ पे नॉर्थ कोरिया और नीचे वाला साउथ कोरिया है। यहाँ पे बकजे काया, इसी को गया कहा जाता है। इसके अलावा सिला, इस सिला किंगडम के साथ तो जापान के काफ़ी सारे वॉर्स हुए हैं, लेकिन बकैते और काया जो ये किंगडम है ये जापान में आए, इन्होंने ट्रेड भी किया, इनके साथ इनके रिलेशंस भी हुआ करते थे, डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी हुआ करते थे। तो उस दौर में क्या होता है इसकी बात करते हैं। एक और थ्योरी है, इसको भी और समझते हैं। बकते और इसके और उसके अलावा ये गया कॉन्फ्रंटेशन जो है यहाँ पे आई, सिला के भी लोगों के आगे लड़ाई हुई है। एक थ्योरी है जिसको बोलते हैं हॉर्स राइडिंग थ्योरी। ये हॉर्स राइडिंग थ्योरी है ना, ये थोड़ी आपको आर्यन इन्वेजन थ्योरी की याद दिला देगी। आर्यन इन्वेजन थ्योरी आपको पता है कि दो थ्योरी हैं। एक थ्योरी कहती है कि भारत के जो आर्यन नाम की जो एक रेस है, वो आर्यन जो हैं वो आए थे बाहर से, ये लोग जो हैं सेंट्रल एशिया से और यूरोप के उस हिस्से से आए थे, स्टेपीज से आए थे। कुछ लोग उस थ्योरी के खिलाफ हैं, कुछ उसके पक्ष में हैं। उसके ऊपर मैंने एक डिबेटेबल वीडियो भी बनाया था। उस तरीके की ये थ्योरी है, कुछ वैसी है। इसमें कहा जाता है कि जापान को कोरियंस ने इन्वेड कर दिया था, बहुत सारे लोग जो हैं वो जापान में आए, जापान के लोगों को इन्होंने बंदी बनाया, उसके बाद जापान को सिर्फ अपना वैसाल स्टेट बना लिया, मतलब अपना स्लेव स्टेट बना लिया। जापान के पास अब सॉवरेनिटी नहीं थी। लेकिन कुछ हिस्टोरियंस कम कुछ सोर्सेज ऐसा भी कहते हैं कि देखिए ऐसा है, ऐसा नहीं था कि कोरियनों ने जापान को अटैक कर दिया था और जापान वैसाल स्टेट बना था, इसका उल्टा था, जापान ने कोरिया पे अटैक किया था और जापान ने कोरिया को अपना वैसाल स्टेट बना लिया था। तो ये दोनों ही कंट्रोवर्शियल थ्योरी हैं, आपस में ये एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, हॉर्स राइडर थ्योरी जो है। लेकिन आप जब इतिहास को देखेंगे, खंगालेंगे, तो कोरियंस ज़्यादा किसी के कंट्रोल में यहाँ पे रहे नहीं है, लगता नहीं है ये। जब यहाँ पे आप पूरे उस रूल को अध्ययन करते हैं तो कोरियन पेनिनसुला का जो रूल है वो काफ़ी आपको इंडिपेंडेंट नज़र आता है। तो ये हॉर्स राइडर थ्योरी है, ये हो सकता है कुछ हद तक सही हो या गलत भी हो, इसका ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन फ़र्क ये पड़ता है कि कुछ भी रहा हो, जापान के अंदर कोरिया का जो सामान है, कोरिया के साथ जो उनके रिलेशंस हैं, उसकी वजह से जापान की जो उस समय की पॉलिटी है और उस समय का जो समाज है वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हुआ। काफ़ी सारे इनके गुड्स यहाँ पे आते थे, काफ़ी सारे रॉ मटेरियल आते थे, आयरन जैसे। उसके अलावा कल्चरल आइडियाज जो हैं वो कोरिया के रास्ते ही जापान में आए हैं। जैसे कोरियन टीचर्स और स्कॉलर्स जो हैं वो चाइना से ट्रेवल करके आते थे बहुत सारे, और ये इन्होंने कन्फ्यूशियज्म, कन्फ्यूशियनिज्म के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, कन्फ्यूशियस जो हैं उनकी टीचिंग्स के ऊपर है, बुद्धिज्म की जो है भारत से बुद्धिज्म चाइना में गया, जापान चाइना से फिर कोरिया और कोरिया से होता हुआ ये जापान गया है। इरिगेशन टेक्निक्स हैं, बहुत सारे आइडिया जो हैं वो जापान पहुंचे कोरिया के रास्ते। अब ये हॉर्स राइडर थ्योरी सही हो या ना हो, लेकिन ये बात सही है कि जापान के का जो डेवलपमेंट हुआ है, चाहे उनकी आइडियोलॉजिकल डेवलपमेंट हो, चाहे उनका एज ए मेटलिस्टिक यहाँ पे डेवलपमेंट हो, उसमें कोरियन पेनिनसुला का काफ़ी योगदान है, क्योंकि उसी के रास्ते होते हुए कोफुन पीरियड में काफ़ी सारा डेवलपमेंट हुआ है। अगला जो पीरियड आता है वो असू का पीरियड आता है, और असू का पीरियड माना जाता है 538 से 710 सीई के आसपास का समय माना जाता है। और ये वो टाइम है जिसमें जापान के इतिहास के पहले राजा, पहले एम्परर का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, और इनके राजा का नाम था एम्परर किमी ई, किमी। और ये धरती पे राजा जो हैं उनकी बात है। माइथोलॉजिकल और लेजेंडरी जो स्टोरीज हैं उनमें तो काफ़ी अलग-अलग राजाओं की बात उसमें कर रखी है, सिंटोइज्म में भी कर रखी है, वो एक अलग बात है। लेकिन जो जिसने सच में रूल किया हो, जिसने सच में जिसके कोई पॉलिटिकल एजेंडा हो, जिसने लोगों के साथ जो रहा हो, वो व्यक्ति थे किमी, ये एम्परर किमी थे। इन्होंने 531 से 571 सीई के बीच में अपना रूल किया है। इन्हीं की क्लैन से आगे चल के एक और रूलर आते हैं जिनका नाम है प्रिंस शुको शोटोकू। तो ये तो पहले राजा हैं एम्परर किमी, और उसके बाद हैं प्रिंस शोटोकू। प्रिंस शोटोकू जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके जो रिफॉर्म्स हैं उनको एक शुरुआती दौर का टाइम माना जाता है कि जापान में अब सही तरीके से पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बनना शुरू हो गया था, डेवलपमेंट शुरू हो गया था, अब एक सही तरीके से यहाँ पे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बना था। इस इन्होंने क्या किया था, रिफॉर्म्स किए थे, सेंट्रलाइज गवर्नमेंट बनाई थी चाइनीज मॉडल के ऊपर। उसके अलावा इन्होंने 17 आर्टिकल का एक कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया, तो संविधान के आधार पर अब देश चलना था, ये बड़ी बात थी। रूट, रूटिंग आउट करप्शन, भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए इन्होंने कुछ कदम उठाए थे। उसके अलावा चाइना के साथ अपने रिलेशंस को और बेहतर बनाने की भी इन्होंने कोशिश करी थी। तो ये इनके शुरुआती चरण के कुछ इंपॉर्टेंट रिफॉर्म्स थे जो कि जापान को शेप करते हैं। उसके बाद आने वाले समय में एक और मेजर पॉलिटिकल यहाँ पे डेवलपमेंट होता है कि 645 सीई के अराउंड फुजीवारा नाम की एक क्लैन होती है जो कि बहुत ही पावरफुल क्लैन होती है और जापान के इतिहास में सबसे पावरफुल क्लैन मानी जाती है वन ऑफ इसको। तो फुजीवारा नो कामाटारी नाम के एक व्यक्ति होते हैं इसी फुजीवारा क्लैन के। इनका देखो ये नो जो है ना, ये इनका नाम है फुजीवारा नो कामातारी। इन्होंने एक कू स्टेज किया, कू मतलब तख्ता पलट, अपने उस समय के जो सोगा क्लैन हुआ करती थी उसका तख्ता पलट किया और सत्ता को अपने हाथ में ले लिया। सत्ता को अपने हाथ में लेने के बाद ये कामातारी क्लैन जो है, ये फुजीवारा क्लैन जो है, इसके राजा बनते हैं कामातारी, राजा नहीं बनते हैं सॉरी, ये मिलिट्री में होते हैं उस समय, पावरफुल पावर इनके पास आ जाती है। अब होते हैं यहाँ पे नए रिफॉर्म्स, नई सरकार बनते ही होते हैं टाइका रिफॉर्म्स। टाइका रिफॉर्म्स में क्या होता है, लैंड को नेशनलाइज कर दिया जाता है। देखिए बड़ा, ये बहुत ही बड़ा रिफॉर्म माना जाता है लैंड को नेशनलाइज करना, मतलब देश की होगी जमीन, कोई भी इंडिविजुअल ओनर उसको ओन नहीं करता है, ये जमीन जो है पूरी स्टेट को बिलोंग करती है। टैक्स को यहाँ पे पे करने की बात चली पहली बार। उससे पहले क्या होता था, कोई भी व्यक्ति अगर उसको कर्ज चुकाना है राजा के को, मतलब लेबर की फॉर्म में उनको वो दिया जाता था टैक्स, एक तरीके से मतलब सर्विस की जाती थी राजा की, कोई भी सर्विस कर दो तो उसको क्या कर दिया जाएगा, ए, उसका चुक जाएगा, कर चुक जाएगा। तो बेसिकली ये अब यहाँ पे टैक्सेशन सिस्टम किया गया, सोशल रैंक्स को यहाँ पे कैटेगराइज, कैटेगराइज किया गया, रिकैटेगराइज किया गया कि किसको क्या रैंक मिलनी चाहिए। उसके अलावा सिविल सर्विस एंट्रेंस एग्जाम्स को इंट्रोड्यूस किया गया। देखिए सिविल सर्विस एग्जाम्स को इन्होंने 465 सीई में कर दिया है, इतना पहले 7वीं शताब्दी में इन्होंने ये कर दिया कि अब कोई भी ब्यूरोक्रेसी में आएगा, ब्यूरोक्रेट बनेगा तो वो एक एग्जाम दे के आएगा, उसी को उसकी रैंक के आधार पर एस्टेब्लिश किया जाएगा। यहाँ पे लो रिटर्न कोर्स को लिखा गया, जो एक तरीके से संविधान में लिखा जाता है, जैसे हमारे से ये हैं आईपीसी वगैरह हैं, उस तरीके के कोड्स लिखे गए। अब्सोल्यूट अथॉरिटी दी गई यहाँ पे राजा को, राजा ही सबसे ऊपर अथॉरिटी है, ये यहाँ पे काम किया गया। तो काफी सारे यहाँ पे रिफॉर्मेशन हुए, ये एक इंपॉर्टेंट पीरियड था। कामातारी को यहाँ पे राजा का सीनियर मिनिस्टर बना दिया गया, उसको फुजीवारा का सरनेम मिल गया जो कि था ही वो। ये जो फुजीवारा क्लैन थी ये सबसे पावरफुल क्लैन थी। अब राजा जो है वो फुजीवारा क्लैन के अंडर काम करने लग गया। धीरे धीरे करके फुजीवारा क्लैन और ताकतवर हो गई। राजा को जो एब्सोल्यूट पावर मिली हुई थी, अब वो राजा तो नॉमिनल हेड बन के रह जाएगा और फुजीवारा क्लैन जो है वो रूल करेगी आने वाले समय में। ये देखिए अब उसके बाद आता है इसी छठी शताब्दी के अंदर, ये सातवीं शताब्दी की बात कर रहा हूं, थोड़ा सा पीछे चलते हैं। इस दौरान में ये जो टाइम है आपको मैं बोल रहा हूं असुका पीरियड, इस असुका पीरियड का जो सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट है वो है introduction of Buddhism to Japan. Japan में उस जमाने का जो सबसे सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है वो है पॉलिटिकल नहीं रिलीजियस है, कि पाँच सौ बावन सीई के अराउंड जापान में बुद्धिज्म पहुंच गया था। उसी रास्ते, जैसे मैंने कहा, भारत से चाइना, चाइना से होता हुआ ये जापान पहुंचा पाँच सौ बावन सीई में। एम्परर योमई नाम के राजा जो थे उस समय, उन्होंने सबसे पहले बुद्धिज्म को अपनाया और यहाँ पे प्रिंस सोकोटू ने भी बुद्धिज्म को अपनाया। होर्सियोजी नाम की जो मंदिर है यहाँ पे बनाया। पगोडाज आप जानते हैं कि जो बुद्धिज्म के होते हैं, आप एक तो इस तरीके की शेप के वो बनते हैं, जैसे राजा अशोक ने बनाया था, स्तूप बनाए थे, स्तूप बनते हैं भारत में, स्तूप मिलते हैं, लेकिन जापान और इस तरफ जाओगे आप इसकी तरफ तो यहाँ पे आपको पगोडाज मिलेंगे। तो होरयुजी नाम का टेम्पल इन्होंने बनाया जापानीज इस तरीके से आर्किटेक्चर के तरीके से। तो धीरे धीरे करके बुद्धिज्म जो है वो वेलकम किया जाने लगा जापान में। पहले इनकी जो पावरफुल क्लैंस हैं उन्होंने उसको प्रमोट किया, उसके बाद आम जनता भी इसमें अपने कल्चर में इसको मानने लग गई, क्योंकि काफ़ी इनके कल्चर को सूट करता था बुद्धिज्म। और बाकी रिलीजन भी थे, लेकिन ये इतना और ज़्यादा यहाँ पे डेवलप होता है। और मैंने आपको बताया भी था कि जब जापान में किस तरीके से स्प्रेड हुआ, जब बुद्धिज्म का वीडियो बनाया था तो उसमें मैंने सब कुछ बताया आपको। नारा पीरियड की बात करते हैं। नारा पीरियड जो है वो 710 से लेकर सात सौ चौरानवे सीई का टाइम का माना जाता है। इसमें कैपिटल जो थी नारा, इसी के नाम पे इसको नारा पीरियड बोला जाने लग गया। और इसी दौरान क्या होता है कि जापान के लिटरेचर के उस समय के दो इंपॉर्टेंट लिटरेचर वर्क लिखे गए, एक है कोजिकी और एक है निहान शोकी। ये इनकी हिस्ट्री के बारे में बताते हैं, creation myth, Shinto gods, royal जो जेनोलॉजीज हैं इनके बारे में बताते हैं, पुराने राजाओं महाराजाओं की पूरी इंपॉर्टेंट कहानियों को ये व्यक्त करते हैं। इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टेक्स्ट हैं ये, होली टेक्स्ट, एक होली टेक्स्ट तो नहीं, इनकी माइथोलॉजिकल और हिस्टोरिकल टेक्स्ट हैं। उसके अलावा उसी दौरान एक मायान सोशो पोएट्री भी लिखी गई थी। ये एनालॉजी है जापान की शुरुआती टाइम की, 760 सीई के आसपास ये पोएट्री लिखी गई। तो ये नारा पीरियड का वो लिटरेचर वर्क है। और उसी के बाद शुरू होता है हेरियन पीरियड। हाइयन पीरियड जो है ये नाम हाइयन कायो से बना है। हाइयन कायो उस समय की राजधानी थी। आज हाइयन कायो को क्योटो बोला जाता है। क्योटो साउथ में, लगभग साउथ जापान में पड़ता है और ये उस समय की राजधानी थी। तो ये पीरियड जो है सात सौ चौरानवे से ग्यारह सौ पिचासी के बीच का जो पीरियड है ये है ग्यारह सौ पिचासी के आसपास जो टाइम है, इसमें मेडाइवल पीरियड शुरू हो जाता है। Heian period last ancient period था। हाइयन पीरियड के बाद मेडाइवल पीरियड आएगा, उसकी भी बात हम करेंगे। इस दौरान क्या है, जो सरकार का जो स्ट्रक्चर था उसमें एम्परर हुआ करता था, उसके मिनिस्टर्स हुआ करते थे, इसमें आठ मिनिस्टर हुआ करते थे टोटल। उसके अलावा इनकी ब्यूरोक्रेसी हुआ करती थी और टोटल 68 प्रोविंस में ये रूल किया करते थे। लगभग सात लाख की इनकी पॉपुलेशन हुआ करती थी, सात लाख नहीं सत्तर लाख की पॉपुलेशन इनके पास होती थी। सात मिलियन पीपल यहाँ पे उस समय जापान में रहते थे। तो ये हाइयन पीरियड था। हाइयन पीरियड के बाद का जो समय आता है, राजा और उनकी पूरी तरीके से ये पूरा प्रॉपर तरीके से मोनार्की के स्ट्रक्चर से चलने लग गया था। अब आता है medieval पीरियड, और medieval पीरियड में भी बहुत कुछ चीज़ें हुई, उनको हम देखेंगे। कोर्ट में धीरे धीरे करके राजा का स्तर जो है वो कम होने लग गया। राजा की जगह अब पावरफुल होने लग गई थी फुजीवारा क्लैन, और फुजीवारा क्लैन जो है उसमें इंपॉर्टेंट ब्यूरोक्रेट्स भी होते थे, उनके साथ साथ मंत्री भी हुआ करते थे। टाइम देखते हैं आने वाले समय में फॉरेन रिलेशंस इन्होंने इस्टेब्लिश किए जापान के साथ। जापान ने अपने फॉरेन रिलेशंस को बहुत कम कर दिया, सॉरी मैं ये कह रहा हूँ 838 में जापान ने ये सोचा कि वो खुद को आइसोलेट रखेंगे, वो दूसरों के साथ ज़्यादा लेन देन नहीं रखेंगे, सिर्फ चाइना और कोरिया के साथ ही इनके रिलेशंस थे। पहले भी बहुत ज़्यादा रिलेशंस नहीं थे, लेकिन अब इन्होंने और ज़्यादा अपने आप को आइसोलेटेड कर दिया। और बेसिकली ये आइसोलेटेड करते हैं, उसके बाद उसी का एक बहुत बड़ा रीज़न है मॉडर्न जापान के इतिहास में बहुत कुछ चेंज होता है जब वेस्टर्न पावर्स इनके आइसोलेशंस को ख़त्म करने की आती हैं और वो कहते हैं कि इनको ज़बरदस्ती इनके ऊपर फोर्स करते हैं कि हमारे साथ ट्रेड करो या हमारे साथ युद्ध लड़ो। तो ये सब चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से आने वाले समय में जापान क्या करता है, अपनी मिलिट्री को भी पावरफुल बनाता है, वो समय भी आएगा। तो ये चीज़ें हुई, चाइना के साथ रिलेशन रखे, बाकी सारी दुनिया के साथ इनको इन्होंने अपने आप को आइसोलेटेड रखा।
अब हेनियन पीरियड के आने वाले समय में 1020 के आसपास टेल ऑफ गेंजी नाम का एक नोवेल लिखा गया। इसका राइटर जो था वो मुरासाकी था, जो मैंने कि बताया कि दुनिया का ये पहला नोवेल था। और इस समय ज-, बहुत ही कल्चरल डेवलपमेंट हुआ और ये एक तरीके की गोल्डन एज थी जापानीज पीरियड इतिहास के लिए। ये हेनियन पीरियड जो है ना, जापानीज इतिहास का एक गोल्डन पीरियड माना जाता है। इसी दौरान पेंटर और स्कल्पचर्स जो थे वो भी बहुत सारा अपना काम करते थे। बुद्धिज्म उनका मेन इंस्पिरेशन हुआ था, जो पेंटर्स और मूर्तिकार और जो चित्रकार थे, बुद्धिज्म को सेंट्रल आइडिया उनका बुद्धिज्म हुआ करता था। लेकिन उसके अलावा जो आम लोगों की ज़िंदगी है और प्लेसेस हैं और राजा महाराजा हैं, उनके ऊपर भी पेंटिंग और चित्रण किया जाता था। ऑब्वियसली ये बात आप जानते ही होंगे, तो ये बात है। फिर उसके अलावा आर्टिस्टिक वर्क तो ठीक था, बढ़िया था हेनियन पीरियड में, लेकिन आने वाले समय में एक हेनियन पीरियड का जो अंतिम समय आता है वहां पे पावर स्ट्रगल शुरू हो जाता है। किसके बीच में? दो पावरफुल क्लैंस के बीच में। दो पावरफुल क्लैन होती हैं, एक होती है मीनामोटो और एक होती है टियारा क्लैन, टायरा क्लैन। इन क्लैंस के पास अपनी खुद की आर्मी होती है, प्राइवेट आर्मी जिनको कहते हैं समुराई। समुराई का नाम आपने सुना होगा, एक मूवी है the last samurai Tom Cruise की। उसके अलावा समुराइज पे तो बहुत सारी मूवी बनी है और इनके ऊपर प्राइवेट समुराइज किस तरह से काम करते थे ये आपको पता चल जाएगा। तो ये क्लैंस के लिए काम करते थे अपने आप, मतलब बहुत ही ताकतवर ये योद्धा हुआ करते थे ये, और बहुत अच्छी इनकी ट्रेनिंग हुआ करती थी, तलवारों से लड़ते थे ये। और इनकी ट्रेनिंग के अंडर, इनकी लीडरशिप में जो इनके क्लैंस होते थे, इनके साथ समुराई मिलकर लड़ाई लड़ते थे। और इस लड़ाई, इस पावर स्ट्रगल के दौरान ये जो फुजीवारा क्लैन ही है दो भागों में टूट गई थी बेसिकली। ये इंटरनल पावर स्ट्रगल का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, आम जनता को भी बहुत ज़्यादा सहना पड़ा। दो बड़े लड़ाइयाँ हुई, एक हुआ था 1156 में हेगन डिस्टर्बेंस और एक होता है हेजी डिस्टर्बेंस 1160 में। और लोगों ने, आम जनता ने देखा कि देखिए ये जो क्लैन थी ये खुद पावरफुल थी, फुजीवारा क्लैन यही मेनली रूल करती थी और यही आपस में लड़ झपटने लग गई, तो आम जनता के ऊपर इनका बहुत ज़्यादा असर पड़ा, जनता इनसे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित पड़ी हुई। फाइनली जेनपाई वॉर हुआ सोलह ग्यारह सौ अस्सी से ग्यारह सौ पचासी के बीच में। इसमें मीनामाटो जो ट्राइब है वो जीत जाती है, क्लैन जो है वो जीत जाती है। इसके राजा जो होते हैं, लीडर जो होते हैं योरी योरिटोमो, ये अपने आप को आगे चल के शोगन घोषित कर देते हैं। और अब कामाकुरा शोगुनेट का टाइम शुरू होगा। इसी की मैं आपसे बात करता हूं कि शोगुनेट क्या होते थे, इसकी बात करते हैं। तो बेसिकली ये जो मिनामाटो ट्राइब जो है ये जीत जाती है, उसके बाद टाइम बदल जाता है पूरी तरीके से। यहाँ पे एंशिएंट पीरियड एक तरह से खत्म और शोगुनेट का पीरियड जो ही शुरू होता है, medieval Japan का टाइम आ जाता है। जापान क्या होता है अब, अब मिलिट्री प्रोटेक्ट लीडरशिप के अंडर आ जाता है। पहले ये मिनामाटो ट्राइब जो है ये इसके साथ काम करती थी, राजा ताकतवर था। अब मिनामाटो नो योरिटोमो, इस व्यक्ति ने अपने आप को शोगन घोषित कर दिया। शोगन का मतलब वैसे तो होता है मिलिट्री प्रोटेक्टर, ये पहले भी हुआ करते थे जापान के इतिहास में, लेकिन नाम ही शोगन था, मिलिट्री प्रोटेक्टर था। एक्चुअल में वो क्या था, मिलिट्री डिक्टेटर थे वो वो मिलिट्री डिक्टेटर थे। इन्होंने ग्यारह सौ बानवे से लेकर ग्यारह सौ निन्यानवे तक इसने योरिटोमो ने रूल किया है। और इसी दौरान क्या होता है, नया पॉलिटिकल स्ट्रक्चर लाया गया। गवर्नमेंट में अब क्या होता है, इंपीरियल कोर्ट में सबसे ज़्यादा इस शोगन की चलती थी। शोगन जो कहता था वो रहता था, हालांकि राजा भी था। अगर देखा जाए तो इस कामाकुरा शोगुनेट का आप मैप देखिएगा कितना बड़ा इसने रूल किया है, तो बहुत इंपॉर्टेंट इतिहास रहा है इनका इस पूरे के पूरे क्षेत्र में। कामाकुरा शोगुनेट के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट ये वो दौर था और इसमें पूरा पॉलिटिकल चेंज आपको दिखता है, शिफ्ट दिखता है। राजा जो है वो कहने को तो शोगन के ऊपर था, वो राजा को पूरी तरह से हटा के मार नहीं दिया था, हटा नहीं दिया था, उसको कह रखा था, वो एक नॉमिनल हेड बचा था, लेकिन प्रैक्टिकली जो शोगन है उसी के पास सारी ताकत थी। जो शोगन कहता था वही होता था, आर्मी का कंट्रोल उसके पास था, स्टेट का पावर उसके पास था, पूरी अथॉरिटी, टैक्सेशन सब कुछ उसको पता था, सब कुछ उसी के पास था, टेक्निकली यही बात है। अब उसके बाद ये बात आती है कि सेरेमनीज वगैरह को राजा अटेंड करता था। देखिए जैसे कि किसी भी देश में, जैसे हमारी पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, राष्ट्रपति को हेड माना गया है, लेकिन वो नॉमिनल हेड है, उनके पास ताकत नहीं है, सेरेमनी को अटेंड करते हैं, लेकिन मैन पावर यहाँ पे पार्लियामेंट और प्रधानमंत्री जी के पास है। वही चीज़ वहाँ पे होती थी। जो शोगन जो है वैसे मिलिट्री लीडर होना चाहिए था इसको, लेकिन पावर भी उसके पास थी। यहाँ पे अलग संदर्भ में मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे कोई मिनिस्टर नहीं है, वो मिलिट्री हेड है, वो मिलिट्री डिक्टेटर है, बस यहाँ पे राजा को पावर नहीं दे रखी, उससे पावर छीन ली गई है। शोगनेट का यहाँ पे स्ट्रगल शुरू होता है। उसके बाद अब शोगनेट रहेंगे तो यहाँ पे मिलिट्री डिक्टेटरशिप में कभी भी मिलिट्री डिक्टेटरशिप चलती क्यों नहीं है, क्योंकि वो लोग चुने हुए प्रतिनिधि नहीं होते, वो जो ताकतवर है वही शोगुनेट बनेगा। शोगुनेट वो बनेगा जिसके पास मिलिट्री का ज़्यादा सपोर्ट है, जिसकी बात ज़्यादा मानी जाती है, ये बात रहेगी। तो अब क्या होता है, इन शोगुनेट्स के बीच में ही स्ट्रगल शुरू हो जाता है। फाइनली ओशिगाना टाकू टाकाउजी नाम का एक व्यक्ति होता है, ये पावरफुल एम्परर होता है, उस समय का पावरफुल लीडर होता है। ये अपने आप को शोगुन घोषित करता है 1338 में, और यहीं से शुरू होती है मुरामाची शोगुनेट की शुरुआत। तो काकुआरा शोगुनेट खत्म हुई, काकुकुरा कामाकुरु कुरा, और अब शुरू हो गई है मोरोमोची शोगुनेट। अब मोरोमोची शोगुनेट के अंदर क्या होता है, कुछ टेम्पल्स और बनते हैं कोटियों में, क्योटो में, एक तो किंकाजी कुकुजी और एक है गिंगागुजी, ये टेम्पल्स बनते हैं। ये भी पकोड़ा टाइप के वो बनते हैं, टेम्पल्स बनते हैं बुद्धिज्म के इंपॉर्टेंट ट्रेडर हैं। उसके अलावा ट्रेड और कॉमर्स, कॉमर्स में आर्ट एंड कैसल आर्किटेक्चर में काफ़ी यहाँ पे इंप्रूवमेंट होता है इस दौरान भी। देखिए ऐसा नहीं है कि ये मिलिट्री डिक्टेटरशिप थी, उस समय आम लोगों को ऊपर तानाशाही की जाती थी, काफ़ी ठीक माहौल था। बेसिकली बात यह है कि गवर्नमेंट का सिस्टम बदल गया था, राजा के हाथ में ताकत नहीं थी। बाकी यहाँ पे चुना हुआ राजा तो पहले भी नहीं हुआ करता था, पहले भी तो मोनार्की हुआ करती थी, तो बेसिकली अब शोगुनेट रोल करता था, बात यह है। अब वॉरलॉर्ड्स ओडा नो नोबुनागा नाम का एक व्यक्ति होता है, वो पावर सीज करता है 1568 में। यहाँ से और चेंज होता है, तो ये ओशिकागा शोगुनेट जो है इसका टाइम खत्म हो जाता है फाइनली, वैसे तो 1568 में ही, लेकिन ऑफिशियली 1573 में ये खत्म हो जाते हैं। उसी दौरान एक वॉर चलता है, ओनिन वॉर, इसकी भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। ओनिन वॉर क्या है, ये एक सिविल वॉर था, और ये सिविल वॉर चल रहा था, ये जो शोगुनेट पीरियड था इसी दौरान चल रहा था और इस पीरियड के बाद का जो समय है उसमें उसको बोलते हैं सेनगोकू पीरियड या फिर वॉरिंग स्टेट पीरियड। ये चला है चौदह सौ सड़सठ से लेकर पंद्रह सौ अड़सठ के बीच में। जो पिछले सौ साल हमने इनको देखा, इसमें ये एक सिविल वॉर भी आया था, एक लंबा मोनोमोची पीरियड से पहले और इनसे पहले से एक लंबा पीरियड आया है। तो उसमें ये जो शोगुनेट्स के पीरियड में मैं जब आपको बताया था वॉर और लड़ाइयाँ हो रही थी, उनको एक लड़ाई को ओनिन वॉर कहते हैं, सिविल वॉर कहते हैं। इसमें क्या होता है कि ये आपस में लड़ते थे, शोगुनेट्स लड़ते थे, बिटर राइवलरी चलती थी। यहाँ पे जापान के बड़े बड़े वॉरलॉर्ड्स आपस में लड़ते थे, समुराई लड़ते थे, जिसकी वजह से आम जनता भी बड़ी परेशान थी। रोबरी होती थी, ब्रूटैलिटी से उनके घरों के बाहर किसी आम आदमी को मार दिया जाता था। तो समुराइज और इन लोगों के हाथ में ज़्यादा पावर थी और ये योद्धा टाइप लोग थे, तो आम आदमी की ज़िंदगी थोड़ी यहाँ पे ज़्यादा खतरनाक थी, उनकी लाइफ पूरी सिक्योर नहीं थी। हालांकि इस लड़ाई में ओनिन वॉर में कोई नहीं जीता, ये पूरा डिस्ट्रक्शन का टाइम था जापान के लिए, कोई यहाँ पे जीता नहीं, कोई हारा नहीं, किसी को यहाँ पे कोई किसी तरीके का डोमिनेंस नहीं मिला। बस जापान का यहाँ पे पूरी तरीके से नुकसान हुआ। काफ़ी लंबे समय तक जब ऐसी लंबी लड़ाइयाँ चलती हैं सिविल वॉर में तो देश बर्बाद होता ही है, तबाह होता ही है, आम जनता परेशान होती ही है। तो ये ओनिन वॉर था। अब बात करते हैं ओनिन वार और इसके बाद का जो समय है अजुचिकी मोमोयामा पीरियड। ये ओजुनोमी मोमोयामा टाइम जो है, इस ये वो टाइम था जब सैकड़ों सालों का ये जो ओनिन वॉर है ये भी समाप्त हो गया। जनता ने देखा कि अब थोड़ा सैकड़ों सालों के बाद हमारा देश जो है वो यूनिफाइड हुआ है, ठीक ठाक टाइम चल रहा था, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो ठीक काम कर रही थी, कुछ यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहे थे लेकिन बाकी राइवलरी यहाँ पे ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई थी। उसी दौरान ओडा नाम्बुका, जैसे मैंने पहले बताया था ओनिन वॉर से पहले, इस व्यक्ति ने अपने हाथ में सत्ता ली और ये जापान का मिलिट्री रूलर बन गया। उसके बाद इन्होंने अरुची नाम का जो है वो कैसल बनाया था क्योटो में, उसके इसीलिए इस पीरियड का नाम भी अरुची नाम का पीरियड बन गया। उसी दौरान आगे चल के धीरे धीरे करके पूरा देश यूनाइट हो रहा था। मोमोयामा में इन्होंने साउथ को टोक्यो में अपने एक और बेस बनाया। धीरे धीरे करके यहाँ पे ये थोड़ा मिलिट्री मिलिट्री को भी अपना पावरफुल बना रहे थे। उसके दौरान इन्होंने कोरिया के ऊपर दो अटैक किए, कोरिया को अपने कंट्रोल में कोशिश लेने की कोशिश करी लेकिन ये फेल हो गए। कोरिया के ऊपर ये अटैक जो है सक्सेसफुल नहीं हुए, इतनी ताकतवर आर्मी थी उस समय कोरिया की। तो उसके बाद जब ये वीक पड़ गया अरुजी की मोमोया वाला पीरियड, ये इनके जो रूलर वीक पड़ गए, उसका फ़ायदा उठाया टोकुगावा लायागैस ने। टोकुगावा लेयासु जो है ये खुद एक मिलिट्री लीडर था, इसने नई शोगुनेट की शुरुआत कर दी, इसको बोलते हैं टोकुगावा शोगुनेट। इसने देखिए ये वो टाइम है जब जापान ने यहाँ पे अटैक करे थे कोरिया के ऊपर, ये कोरियन पेनिनसुला है, लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं रहे थे। टोकुगावा शोगुनेट जो है ये आखिरी मेडाइवल पीरियड की गवर्नमेंट मानी जाती है जापान की। ये आखिरी शोगुनेट थे, आखिरी मिलिट्री रूलर थे रूलर थे। उसके बाद मेजी रिस्टोरेशन हो जाता है यहाँ पे अठारह सौ अड़सठ में। अठारह सौ अड़सठ में फाइनली होता है, अक्टूबर में अठारह सौ सड़सठ तक इनका रूल चलता है टोकुगावा का। उसके बाद धीरे धीरे करके एक साल का पीरियड और लगता है मेजी रिस्टोरेशन का। मेजी रिस्टोरेशन यानी कि फिर से पुरानी हिस्टोरिकल मोनार्की का एस्टेब्लिशमेंट होता है और उसके बाद एक नई तरीके की सरकार आपको देखने को मिलती है। इसको हम आने वाले वीडियो में मेजी रिस्टोरेशन और जापान के साम्राज्यवादी इतिहास में पढ़ेंगे कि जापान उसके बाद मेजी रिस्टोरेशन के बाद धीरे धीरे किस तरीके से एक इंपीरियल पावर बन गया। और इंपीरियल पावर भी कोई सामान्य इंपीरियल पावर नहीं, ये इतनी ताकतवर इंपीरियल पावर बन गई थी 19वीं शताब्दी और 20वीं शताब्दी के अर्ली पीरियड में कि ये टक्कर देते थे फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका जैसे देशों को जो उस समय की पावर हाउस थे उनको टक्कर देते थे। और पैसिफिक ओशन में लोहा माना जाता था जापान का। ये देखिए कोरिया को जीता 1910 में, उसके अलावा मंचूरिया को उनतीस सौ इकतीस में। ये जो पुराने समय पे इनके अलाइज हुआ करते थे चाइना के साथ, इनके साथ इन्होंने 1931 में बहुत बड़ा क्षेत्र इनका जीता। पैसिफिक ओशन में छोटे-छोटे जो आयरलैंड्स हैं इनको जो यूएस को बिलोंग करता था, कोई किसको बिलोंग करता था, यहाँ पे ताइवान, यहाँ पे इंडोनेशिया, मलेशिया, इन देशों को इसने जीत लिया था। उसके बाद दूसरा विश्व युद्ध शुरू होता है। दूसरे विश्व युद्ध में जापान जर्मनी और इटली के साइड में होके एक्सिस पावर की तरफ से लड़ाई लड़ता है और अलाइड फोर्सेस के खिलाफ लड़ाई लड़ता है। अलाइड फोर्सेस में आप जानते हैं यूएसए, यूएसएसआर, ब्रिटेन, फ्रांस, ये देश होते हैं जो जापान को इस लड़ाई में हरा देते हैं। फाइनली 9 अगस्त और 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को इनके ऊपर परमाणु हमले किए जाते हैं। 15 अगस्त 1945 को जापान समर्पण कर देता है, दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो जाता है और जापान को ये देश जो हैं वो ऑक्यूपाई कर लेते हैं। धीरे धीरे जापान का इतिहास, उसके बाद का इतिहास मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं और ये इतिहास भी मैं जो अभी आपको बताया है शॉर्ट में, इसको हम आने वाली वीडियो में पढ़ेंगे। तो होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। साथ ही आप Success Plus Academy के बाकी प्लेटफॉर्म्स के साथ भी जुड़िए, जिससे आपको इन वीडियोज़ के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहे, पीडीएफ इनकी मिल जाए। तो thank you so much for watching this video. Have a good day, see you in next class.